आज के इस वीडियो को देखने के बाद आप बिल्कुल अच्छे तरीके से सीख जाएंगे कि कैसे आप अपनी वीडियो के ऊपर, रील्स के ऊपर ब्लर का इफेक्ट डाल सकते हो। लाइक ओवरऑल कुछ इस तरीके के video editing कर सकते हो। और भाई बहुत लोग capcut से भी बताया, मैंने भी बताया, लेकिन capcut में बहुत ज्यादा दिक्कत है। एक तो वीपीएन से कनेक्ट करो और भी बहुत सारी चीजें। तो आज की इस वीडियो में गाइस मैं capcut से नहीं vn app से आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप ब्लर का इफेक्ट जो है डाल सकते हो एंड अपने वीडियो को ऐसा एडिट कर सकते हो। So without any further delay guys, let's get started.
हाँ तो गाइज आप देख पा रहे हो कि हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं। एंड गाइज आपको सबसे पहले प्ले स्टोर से आपको ये vn app download कर लेना है, ठीक है। तो गाइज मैं यहाँ पे vn search कर देता हूँ एंड आप देख पा रहे हो कि हमने ऑलरेडी vn app को इंस्टॉल कर रखा है, मतलब ये मेरे फोन में है। तो जस्ट गाइज हम इसको ओपन पे क्लिक कर देंगे एंड हमारा vn app यहाँ पे ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो vn app के अंदर आ जाने के बाद गाइज सबसे पहले ये एड वगैरह आएगा, आपको स्किप कर लेना है, ठीक है। स्किप कर लेने के बाद कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। सबसे पहले आपको एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करना है। तो यहाँ पे गाइज आपको एक प्लस का आइकॉन दिख जाएगा, जस्ट आपको प्लस के आइकॉन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ न्यू प्रोजेक्ट का एक ऑप्शन आएगा, न्यू प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक करना है एंड आपको अपनी वीडियो को ऐड कर लेना है, ठीक है। लाइक, uh, हम वीडियो को कर लेते हैं ऐड। गाइज हमने इस वीडियो को यहाँ पे ऐड कर लिया। ये कुछ इस तरीके की प्रोसेसिंग होगी एंड uh, हमारी वीडियो यहाँ पे ऐड हो जाएगी, ठीक है। एंड आगे बहुत सारी चीजें हैं गाइज जो कि आपको इस वीडियो में सीखने को मिलेगी अगर आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा देखते हो तो। आप वीडियो को अगर बीच में स्किप करके चले जाओगे तो आप कुछ भी नहीं समझ पाओगे भाई, मतलब इतना देखना आपका कोई काम नहीं आएगा। आप एक बार वीडियो को पूरा देखो, आप हंड्रेड परसेंट सीख जाओगे कि कैसे मतलब पूरा टोटली एडिट करके मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो मैं पहले इसको ऐड कर लेता हूँ। हाँ तो गाइस ये ऑलमोस्ट ऐड हो गया है, बस ये प्रोसेसिंग हो रहा है। प्रोसेसिंग हो जाने के बाद ये जो है हमारी लेयर पे टाइमलाइन पे आ जाएगा। तो देखो यहाँ से गाइस ये ऐड हो गया और ये टाइमलाइन पे आ भी चुका है। ये देखो कुछ इस तरीके का ये वीडियो है। हालांकि ये वीडियो आईफोन से शूट किया हुआ है, आप अपने एंड्रॉइड फोन से भी शूट कर सकते हो। ये कोई जरूरी नहीं कि अगर आपके पास आईफोन हो तभी आप कुछ इस तरीके का वीडियो बना सकते हो, काफी आसान है। सबसे पहले गाइस आपको स्टार्टिंग का थोड़ा सा पार्ट आपको कट करना है, मतलब आपको यहाँ से ध्यान देना है कि कहाँ से आपको एडिट करना है। लाइक यहाँ से हमें थोड़ा सा जो है कट करना है यहाँ का पार्ट, तो हम यहाँ पे स्प्लिट करेंगे, देन इसको डिलीट कर देंगे, ठीक है। अब गाइस लास्ट में आपको जाना है, ये वाला आपको डिलीट कर देना है एंड लास्ट में आपको देख लेना है कि कहाँ तक आपको रखना है, ठीक है। लाइक अगर हमको थोड़ा सा पीछे तक अगर रखना है, लाइक यहाँ तक अगर हमें रखना है तो हम इसको यहाँ तक करके सिंपल से यहाँ स्प्लिट करेंगे, देन इसको भी डिलीट कर देंगे, ठीक है। अब गाइस आपको अपने सॉन्ग को ऐड करना है। सॉन्ग आपको मैं बता दे रहा हूँ कहाँ से ऐड करोगे, मैं डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप वो वीडियो डाउनलोड कर लीजिए। एंड सबसे पहले रेशियो यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए। रेशियो में आपको नाइन रेशियो सिक्सटीन कर लेना है, ठीक है। ये नाइन रेशियो सिक्सटीन मैंने कर लिया, यहाँ देख पा रहे हो ये टिकटॉक का लोगो बना है, ये आपको सेलेक्ट कर लेना है।
एंड गाइज इस वीडियो में अभी बहुत सारा काम है, लाइक किस तरीके से कट लगाना है, मतलब और भी बहुत सारा चीज़। तो पहले तो हम यहाँ से म्यूजिक पे क्लिक करते हैं, देन यहाँ म्यूजिक पे, देन यहाँ से आपको म्यूजिक को ऐड करना है। तो गाइज आपको ये माई म्यूजिक पे जाना है, एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो कर देना है, ठीक है। एंड यहाँ से ओके पे क्लिक करना है। लाइक अगर हमें इस वीडियो बनाना हो तो इस वीडियो को कर लेते हैं ऐड। एंड यहाँ पे देख पा रहे हो ये वीडियो ऐड हो चुका है। अब माई म्यूजिक पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देख पा रहे हो एक वीडियो हमारा आ गया है। अब जस्ट आपको यूज़ पे क्लिक करना है एंड ये ऑडियो जो है आपके टाइमलाइन पे आ जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आप देख पा रहे हो इतना देर का ही ये ऑडियो आ पा रहा है, तो इसमें हमें और वीडियो को ऐड करने की ज़रूरत होगी, ठीक है। तो सबसे पहले गाइज इस वीडियो की लेंथ हम बढ़ा देते हैं ताकि वो ऐड हो जाए। आप देख पा रहे हो मैंने इस वीडियो की लेंथ बहुत ज़्यादा बढ़ा दी क्योंकि मैंने इसको स्लो कर दिया। एंड uh, सबसे पहले इसकी uh, जो साउंड है इसको हम ऑफ़ करते हैं। आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे ये हमने टाइमलाइन पे वीडियो को ऐड कर लिया है। एंड जस्ट गाइज आपको म्यूजिक पर क्लिक करना है, यहाँ से हमने एक्सट्रैक्ट किया हुआ है, ये माई म्यूजिक में आपको मिल जाएगा। यूज़ पे क्लिक करना है एंड ये आप पूरी की पूरी जो है ऑडियो यहाँ पे ऐड हो जाएगी। ये देख पा रहे हो गाइज कि 11 सेकंड की ऑडियो है। एंड uh, अब गाइज आपको यहाँ स्पीड पे क्लिक करना है एंड इसे आपको नॉर्मल कर लेना है, ठीक है। ये नॉर्मल मैंने कर लिया, मतलब जितना था उतना कर लिया। अब आप देख पा रहे हो कि वीडियो यहाँ तक है तो ऑडियो भी यहीं तक दिखा रहा है, बट ऑडियो ना 11 सेकंड का है एंड ये वीडियो 4 सेकंड का है, ठीक है। तो इसको सही करने के लिए गाइस स्लो और फास्ट करने के लिए, मतलब ये स्लो और फास्ट का इफेक्ट देने के लिए हम यूज करेंगे स्पीड का। स्पीड पे क्लिक करना है, देन गाइज आपको कर्व पे क्लिक करना है। सबसे पहले तो इसकी साउंड को ऑफ करते हैं। एंड गाइज यहाँ से आपको यहाँ वॉल्यूम को आपको ऑफ कर लेना है। ये आप देख पा रहे हो वीडियो वॉल्यूम मैंने ऑफ कर लिया, ये आप देख पा रहे हो म्यूजिक का वॉल्यूम है, इसे आपको रहने देना है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से गाइज अब आपको इस वीडियो पे क्लिक करना है, ठीक है। वीडियो को यहाँ सेलेक्ट करना है, यहाँ से आपको कर्व को लेना है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। एंड सबसे पहले कुछ देर के लिए म्यूजिक को हम करते हैं ऑफ ताकि डिस्टर्बेंस ना हो, ठीक है। तो गाइज हम कुछ इस तरीके से वीडियो को ले लिए, स्पीड पे क्लिक करना है एंड कर्व को आप देख पा रहे हो कुछ इस तरीके से है। तो यहाँ पे आपको ऑलरेडी बना बनाया भी कर्व मिल जाएगा, ये आप देख पा रहे हो प्रीसेट कुछ इस तरीके से, ये देखो। तो कुछ इस तरीके से भी आप प्रीसेट का भी यूज़ कर सकते हो, या फिर आप अगर आप खुद से बनाना चाहो तो खुद से भी बना सकते हो, ठीक है। तो लाइक देख पा रहे हो कि कुछ ये इस तरीके का है, लेकिन गाइज हमें खुद से बनाना है। तो खुद से बनाने के लिए गाइज मतलब हम कुछ अपने तरीके से प्रीसेट जो है बनाएंगे। तो फिलहाल हम ये वाला ले ले रहे हैं, ठीक है। अब गाइज इसे आपको क्या करना है कि यहाँ से बैक करना है एंड यहाँ स्पीड पे चलना है एंड जस्ट आपको कुछ इस तरीके से नीचे कर देना है, ठीक है। जैसे कि देख पा रहे हो स्टार्टिंग का थोड़ा सा पार्ट यहाँ पे आ, मतलब स्लो रहेगा, फिर यहाँ फास्ट रहेगा, आप देख पा रहे हो, फिर यहाँ स्लो हो जाएगा एंड फिर यहाँ पे फास्ट हो जाएगा, ठीक है। एंड यहाँ लास्ट में आकर लास्ट में आकर थोड़ा सा इसको हम थोड़ा सा बिल्कुल स्लो करेंगे, लगभग यहाँ पे इतना, आप देख पा रहे हो। एंड इसको भी कुछ इस तरीके से इतना मैनेज कर लेना है, ज़्यादा फास्ट और ज़्यादा मतलब स्लो नहीं रखना है, इतना रखना है जितना में काम चल जाए। आप देख पा रहे हो कि ये पहले वीडियो की ड्यूरेशन थी चार सेकंड, चार सेकंड की थी एंड आप देख पा रहे हो कि ये दस सेकंड की हो गई। लेकिन जैसे ही हम थोड़ा सा इसको और कम करेंगे, इसको भी थोड़ा सा कम करेंगे, ये इलेवन सेकंड की हो गई, मतलब ग्यारह सेकंड की हो गई। अब यहाँ से गाइस सिंपल से डन कर लेना है। जितनी आपकी ऑडियो हो, जितनी आपकी ऑडियो की लेंथ हो, उतना ही आपको वीडियो को रखना है, ठीक है। अब गाइस इस वीडियो में हमें कट लगाना है। कट ऐसे लगाना है जैसे कि बीच में कोई इफेक्ट होता है तो मतलब वो सब कैसे पता चलेगा, तो उसको जानने के लिए गाइस यहाँ पे क्लिक करना है, म्यूजिक पे, बिट्स पे चलना है। एंड जहाँ जहाँ पे ये ग्राफ जो है देख, अभी ग्राफ देख पा रहे हो कि बिल्कुल नॉर्मल है, एंड जहाँ जहाँ पे भी हाई होगा वहाँ वहाँ पे गाइस आपको कट लगा लेना है, ठीक है। तो लाइक अगर यहाँ पे ग्राफ देख पा रहे हो कि हाई है तो हम एक यहाँ पे कट लगा लेंगे, ठीक है। एंड अभी आगे भी ग्राफ आपको हाई मिलेगा, देख पा रहे हो यहाँ भी ग्राफ हाई है, यहाँ भी हम कट लगा लेंगे। तो वैसे ही जहाँ जहाँ पे भी आपको हाई लगे वहाँ पे आपको कट लगाना है, ऐसे वीडियो को प्ले करना है। एंड, uh, देख पा रहे हो ग्राफ के अंदर आ जाने के बाद जस्ट यहाँ पे आया, देन यहाँ पे हम इसको कुछ इस तरीके से स्प्लिट करेंगे, ठीक है। स्प्लिट कर देने के बाद इसको मर्ज कर लेंगे। अब गाइस यहाँ से आपको ये वाला इफेक्ट ले लेना है, जूम इन या फिर जूम आउट का इफेक्ट आपको ले लेना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो तो यहाँ पे जो है ये इफेक्ट ऐड हो गया है। एंड यहाँ पे गाइज हम इसको प्रेस करके रखेंगे तो ये जूम आउट का इफेक्ट जो है आ जाएगा, ठीक है। मतलब जूम में दो इफेक्ट होता है, आप दोनों इफेक्ट का आपको यूज करना है। ये देखो तो कुछ इस तरीके का गाइज जो है इफेक्ट जो है अप्लाई हो चुका है वीडियो में। एंड ये वाला कट पे अभी हमने कुछ किया ही नहीं है, ये वाला कट पे हम कुछ इस तरीके से जूम इन वाला इफेक्ट लगा देते हैं, ठीक है। आप देख पा रहे हो हमारा इतना काम खत्म होता है। एंड अभी ना वीडियो के अंदर कलर ग्रेडिंग करना है क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा नॉर्मल लग रहा है। कलर ग्रेडिंग करने के लिए आपको चलना है फिल्टर वाले ऑप्शन के अंदर, एडजस्ट में आपको चलना है, कॉन्ट्रास्ट को आपको कुछ इस तरीके से बढ़ा देना है एंड वाइब्रेंस को भी कुछ इस तरीके से आपको बढ़ा देना है। एंड uh, कुछ इस तरीके से आप देख पा रहे H S L, H S L में आपको आना है। एंड सबसे पहले ये ग्रीन कलर लेना है एंड इसको कुछ इस तरीके से बढ़ा देना है। येलो कलर मिलेगा, येलो कलर का भी आपको बढ़ा देना है सेचुरेशन। एंड इसका सेचुरेशन आपको कम कर लेना है, ये ऑरेंज वाला कलर है इसका, एंड इसके लुमिनेंस को बढ़ा देना है। अब ये रेड कलर लेना है एंड इसका भी सेचुरेशन बिल्कुल हल्का सा बढ़ाना है। एंड ब्लू को पूरा आपको माइनस कर लेना है, आप इन सब कलर को भी माइनस कर लो। एंड आप देख पा रहे हो कि अभी फ़ोटो के अंदर ना एक अलग सा टोन आ गया है। अब गाइज आपको यहाँ ह्यू को थोड़ा सा चेंज करना है एंड थोड़ा सा गाइज हम इसको आगे की तरफ रखेंगे लगभग एक या दो परसेंट, ठीक है। इतना सही लग रहा है। शार्पन को बिल्कुल इतना सा रखना है लगभग नाइन या टेन के आस पास एंड देन यहाँ पे इसको डन कर लेना है, ठीक है। अब गाइज मैं वीडियो को प्ले करके दिखा रहा हूँ, ये देखो। तो गाइज देख पा रहे हो कि अभी वीडियो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो कुछ इस तरीके का इफेक्ट जो आप क्रिएट कर सकते हो। एंड अब इस म्यूजिक को वॉल्यूम को गाइज हम हंड्रेड कर दे रहे हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको कर लेना है हंड्रेड, हंड्रेड मैंने कर लिया। अब एक बार मैं आपको वीडियो को प्ले करके दिखा रहा हूँ, देखो। तो गाइज देख पा रहे हो कुछ इस तरीके की वीडियो अभी हमारी एडिट हुई है, आप देख पा रहे हो।
और यहाँ पे गाइज अभी हम ब्लर का इफेक्ट डालेंगे, आगे जो आप ब्लर का इफेक्ट देखते हो वो वाला इफेक्ट हम डालेंगे, ठीक है। तो ब्लर का इफेक्ट डालने के लिए गाइज सबसे पहले हम इस वीडियो को करेंगे सेव। तो सेव करने के लिए यहाँ ऊपर क्लिक करेंगे, देन यहाँ से ten eighty P thirty forty जो भी आपको रखना हो रख सकते हो। हालांकि ten eighty P sixty F P S में करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। अभी गाइज मैं इसको सेव कर ले रहा हूँ। सेव कर लेने के बाद गाइज इस मतलब वीडियो को ना अभी आपको वीटा ऐप के अंदर ओपन करना है। उसमें गाइज हम आपको सिखाएंगे कैसे आप halo blur का जो है इफेक्ट जो है डाल सकते हो, क्योंकि capcut बहुत ज़्यादा मतलब यूज में नहीं आता है, क्योंकि आपको भी पता है capcut में फिर बहुत सारा लफड़ा है। एक तो यार वीपीएन कनेक्ट करो और पता नहीं और भी बहुत सारी चीज़ें। तो गाइज हम वीटा ऐप को ओपन कर लेते हैं। वीटा मैं यहाँ से सर्च कर लेता हूँ। तो वीटा ऐप मैंने गाइज ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो वीटा ऐप पे क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। एक चीज़ का ध्यान रहे कि आपका इंटरनेट कनेक्शन ऑन होना चाहिए, ठीक है। अब गाइज आपको न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद इसी वीडियो को हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे, ठीक है। जो वीडियो अभी हमने vn app के अंदर एडिट करके इसमें शेयर किया था उस वीडियो को आपको ऐड कर लेना है, ठीक है। ऐड हमने कर लिया, देख पा रहे हो वीडियो ये टाइमलाइन, वीटा के टाइमलाइन पे हमारी वीडियो जो है आ चुकी है। अब गाइज आपको क्या करना है, ये इफेक्ट्स पे आपको क्लिक करना है। इफेक्ट्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके से दोबारा इफेक्ट पे आपको क्लिक करना है। एंड यहाँ पे बहुत सारा तरह का आपको ब्लर मिल जाएगा। आपको यहाँ से चलना है, बहुत सारा ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, न्यू, हॉट, बेसिक, स्प्रिंग। आपको एक ब्लिंक का ऑप्शन दिखेगा, आपको ब्लिंक पे क्लिक कर देना है। ये आप देख पा रहे हो, ये ब्लिंक का एक ऑप्शन दिख रहा है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। एंड यहाँ पे halo blur का एक ऑप्शन मिलेगा, ये देख पा रहे हो halo blur, बॉक्स बुके, उसके बाद नाइट बुके ब्लर, बहुत सारा आपको ब्लर मिल जाएगा। आपका इंटरनेट कनेक्शन ऑन रहेगा तो ये अच्छे से काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम halo blur को जो है सेलेक्ट कर लेते हैं गाइस। थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है। ये आप देख पा रहे हो ये halo blur आ गया। जस्ट इसे आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। जब तक आपका इंटरनेट अच्छे से काम नहीं करेगा ये कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं इसके लिए। हाँ तो गाइस देख पा रहे हो कि यहाँ पे बहुत सारा इफेक्ट आपको दिख रहा होगा। जस्ट आपको यहाँ halo blur पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप क्लिक करोगे आपके वीडियो पे कुछ इस तरीके का ये इफेक्ट जो है अप्लाई हो जाएगा। अब आपको यहाँ से डन कर लेना है। आप इसकी लेंथ को यहाँ सेट कर सकते हो, आप इसे कितना ज़्यादा रखना चाहते हो। मेरे ख्याल से गाइस देख पा रहे हो कि यहाँ पे इतना मैं रख रहा हूँ। एंड, uh, यहाँ पे जैसे ये इफेक्ट आएगा ट्रांजिशन का, लगभग यहाँ पे आ रहा है, तो हम इसको थोड़ा सा आगे की तरफ और कर देंगे, ठीक है। तो लगभग कुछ इस तरीके से इतना हम इफेक्ट रखेंगे। अगर आपको लग रहा है कि यह ब्लर का इफेक्ट बहुत ज़्यादा कम है, आपको थोड़ा और ज़्यादा चाहिए, मतलब इसकी ओपेसिटी और ज़्यादा चाहिए, तो आप यहाँ पे और भी सेट कर सकते हो। हालांकि इसके स्पार्कल को हम और बढ़ा सकते हैं, तो हम यहाँ से सिंपल से जाएंगे एडजस्ट में, एंड एडजस्ट में जाने के बाद ये स्पार्कल यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, इसे आपको 100 कर लेना है, ठीक है।
जैसे आप हंड्रेड करोगे आप देख पा रहे हो कि आपकी वीडियो काफ़ी ज़्यादा मस्त लगने लग जाएगी। अगर आप उसके डबल आपको ऐड करना है तो सिंपल से इफेक्ट्स में आपको जाना है, यहाँ से आपको ब्लिंक में दोबारा से जाना है एंड आपको यहाँ से सिंपल से हालो ब्लर एक और आपको ऐड कर लेना है, ठीक है। तो गाइज आप देख पा रहे हो कि आपकी वीडियो में कुछ इस तरीके का जो है इफेक्ट जो है अप्लाई हो जाएगा। आप देख पा रहे हो कि ये दो दो इफेक्ट जो है अप्लाई हो चुका है एंड आपकी वीडियो कुछ इस तरीके की दिखेगी, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि कितना ज़्यादा मस्त लग रहा है। तो जैसे ये इफेक्ट आएगा आपकी वीडियो कुछ इस तरीके की हो जाएगी, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा आसान है गाइज कुछ इस तरीके का इफेक्ट को ऐड करना। अभी हम यहाँ से सिंपल से बैक करेंगे एंड आप यहाँ फिल्टर का भी यूज़ कर सकते हो। लाइक स्टार्टिंग में अगर आपको कुछ इस तरीके का ब्लैक सा फिल्टर देना है, क्योंकि आजकल वीडियो में भाई बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो आप इस ब्लैक वाले फिल्टर का भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। आप देख पा रहे हो तो ये ब्लैक वाला फिल्टर आपको जितना दूर तक रखना होगा उतना दूर तक ही आप रख सकते हो, ठीक है। अभी हम इसको अंडो करेंगे एंड देख पा रहे हो गाइस कि हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पे जस्ट आपको स्प्लिट करना है। स्प्लिट हमने कर दिया। अब ये जो पार्ट है इसमें गाइज हम आ, मतलब ब्लैक वाला इफेक्ट जो है ऐड करेंगे। तो सिंपल से फिल्टर में जाएंगे एंड ये वाला इफेक्ट जो है अप्लाई कर देंगे, ठीक है। अब गाइज आप देख पा रहे हो कि जैसे हम यहाँ से सिंपल से डन करेंगे, अभी हम इस वीडियो को प्ले करके दिखा रहे हैं तो देख पा रहे हो गाइज कि स्टार्टिंग में कुछ इस तरीके का डार्क सा इफेक्ट है एंड देख पा रहे हो कि उसके बाद ये जो है मतलब कलरफुल हो गया जो हमारा नॉर्मल वीडियो है। तो कुछ इस तरीके से गाइज आप भी अपने वीडियो के अंदर इस तरह का इफेक्ट अप्लाई कर सकते हो, ऐसे video editing कर सकते हो, रील्स एडिटिंग कर सकते हो। अब जस्ट गाइज आपको एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है एंड ये वीडियो आपकी गैलरी में इजीली सेव हो जाएगी। सो I hope guys आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी एंड इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्द मिलते हैं आपसे किसी नए वीडियो के साथ। Love you all, take care, bye bye.